हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मोनिका, आ गए आप लोगों के लिए लेकर आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे। तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा इस क्वेश्चन को समझने के लिए, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक भी कर ही देना। और हाँ, ये जो क्वेश्चन रहेगा ना आपका CHSL GD दोनों एस्पिरेंट्स के लिए रहेगा, ठीक है। तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। देखो क्वेश्चन क्या है, अच्छा ये आपका किससे है, Algebra से मैंने उठाया है, ठीक है। तो क्वेश्चन है x plus one by four x बराबर में दे रखा है तीन, तो हमें फाइंड करके बताओ four x square plus one by four x square. अच्छा देखो भाई समझ में नहीं आया ये क्या पूछ लिया इन्होंने। फोर एक्स अगर इसका स्क्वायर मैं करती तो भाई सिक्सटीन एक्स स्क्वायर होना चाहिए, और एक्स का मैं स्क्वायर करती तो खाली एक्स स्क्वायर होना चाहिए, लेकिन यहाँ तो गड़बड़ है। तो आप लोगों को क्या करना है, देखो यही अप्रोच लगानी है और आपका क्वेश्चन हमेशा ठीक होगा। कैसे, देखो देखो अगर सेम है ना, सेम है मतलब ये स्क्वायर हो गया, ये चल गया, लेकिन ये नंबर, ये जो हमारा कोफिशिएंट है ये सेम है ना, तो उसको छोड़ दो, उसको बख्श दो, ठीक है, उसको छोड़ दो बिल्कुल। आपको किसको देखना है कि यहाँ पे x है लेकिन यहाँ पे फोर एक्स बन गया, तो मैं ऐसा क्या करूं कि ये मेरा फोर एक्स स्क्वायर बन जाए। तो अगर मैं इसकी टू से मल्टीप्लाई कर दूं तो ये टू एक्स बन जाएगा, और इसका स्क्वायर करूंगी तो फोर एक्स स्क्वायर बन जाएगा, बिल्कुल जी। तो बस यही करना है आप लोगों को, बस यही करना है, ठीक है। देखो तो इसका मतलब इसकी मल्टीप्लाई मैं टू से कर दूं, मेरा काम चल जाएगा। अगर आपने इस साइड मल्टीप्लाई की है तो इधर भी तो करना पड़ेगा, बिल्कुल करना पड़ेगा। तो ये आपका क्या बन गया, ऊपर बन गया टू एक्स और नीचे जाहिर सी बात है इससे भी मल्टीप्लाई होगा तो फोर एक्स, ये टू से कटेगा तो टू एक्स ही बनेगा, ठीक है। तो सिंपल टू एक्स लिख दो, ये आ गया टू एक्स जो कि बराबर है छह के। अब ध्यान से देखो, क्या टू एक्स का स्क्वायर फोर एक्स स्क्वायर नहीं होगा? क्या वन बाई टू एक्स का square one by four x square नहीं होगा? अब दिख गया ना, बिल्कुल। तो बस यही करना है, ठीक है। तो बस फिर क्या करते हैं, इसका करते हैं स्क्वायर और माइनस टू। ये खाली टू कब होता है, जब ये और ये मेरा सेम होता है, जब मेरा ए और बी बिल्कुल सेम होता है तब खाली टू होता है, लेकिन जब ये दोनों अलग होते हैं तो टू ए बी करना जरूरी है, ध्यान रखना। पीछे वीडियोज में मैंने आपको अच्छे से समझाया है, ठीक है। तो आंसर कितना आ गया, छत्तीस माइनस दो thirty four, thirty four is my answer, thirty four is my answer. समझ में आए, बोलो तो जरा, समझ में आए, ठीक है। ऐसा ही करना है, जो सेम होगा ना मेरे भाई, देखो जो सेम है उसको नहीं छेड़ेंगे, उसको बिल्कुल नहीं छेड़ेंगे, ठीक है। जो छोटा बड़ा होगा ना उसको पकड़ेंगे, ठीक है। यहाँ पे x था, मेरे को फोर एक्स स्क्वायर बनाना है, ठीक है, मतलब कि स्क्वायर होगा, ये तो पक्का हो गया। तो मैं क्या करूं कि टू की मल्टीप्लाई कर दूं, क्योंकि इसका स्क्वायर होगा तो ये फोर एक्स स्क्वायर बनेगा, ठीक है। समझ में आया, बिल्कुल ठीक है। एक और क्वेश्चन ले, एक और क्वेश्चन ले, ठीक है। देखो क्वेश्चन है, क्वेश्चन है भाई आपका x plus one by nine x बराबर में है पांच, तो मेरे को फाइंड करके बताओ nine x square plus one by nine x square. ठीक है, कर लेंगे आप तो, आप लोग बहुत ज्यादा समझदार हो गए हैं। तो देखो नाइन एक्स इधर, इधर नाइन एक्स स्क्वायर है, मतलब सेम है ना, बस खाली स्क्वायर का फर्क है, मतलब स्क्वायर करना पड़ेगा। लेकिन ये मेरा जो कोफिशिएंट है ये सेम है, तो इसको हम नहीं छेड़ेंगे, इसको नहीं छेड़ेंगे। ठीक है जी, समझ में आ गया। तो क्या करना है ये देखना इधर, ये ये नाइन एक्स स्क्वायर है, इधर खाली एक्स है, कैसे चलेगा, नहीं हो पाएगा। तो अगर मैं इस एक्स की मल्टीप्लाई तीन से कर दूं तो ये क्या मेरा नाइन एक्स स्क्वायर नहीं बन जाएगा? बिल्कुल बन जाएगा। इसका मतलब किसकी कमी है, किसकी कमी है मेरे भाई बताओ? तीन की कमी है। कि इधर अगर तीन की मल्टीप्लाई कर देते तो मेरा काम चल जाता, अगर आपने इधर करा है तो इधर भी करना पड़ेगा। तो क्या बन जाएगा, क्या थ्री एक्स बन जाएगा और ये वन बाय थ्री एक्स बन जाएगा। बोला तो जरा, क्योंकि तीन की मल्टीप्लाई आप वन बाय नाइन एक्स से करेंगे तो वन बाय थ्री एक्स ही बनना है। बिल्कुल इतना तो समझदार है, ये स्टेप्स होपफुली मेरे को बताने की जरूरत नहीं पड़ रही होगी। ठीक है, तो ये आ गया पंद्रह। ठीक है, बस अभी आपको स्क्वायर करना आता है, बिल्कुल आता है। पंद्रह का स्क्वायर माइनस दो, जो कि आपका आ गया दो सौ पच्चीस माइनस दो, दो सौ तेईस, दो सौ तेईस। ठीक है, क्योंकि इसका जब हम स्क्वायर करते हैं तो क्या होता है कि भाई इसका कर दो स्क्वायर और माइनस कर दो दो, दो, दो कब करेंगे, जब ये हमारा ए और बी मेरा सेम होता है। समझ में आया? बोलो जरा, समझ में आया? एक दो क्वेश्चन और लेते हैं और आपका ये टाइप एकदम क्लियर, एकदम क्लियर, आप ऐसे QUESTIONS को फिर नहीं छोड़ेंगे। ठीक है, देखो क्वेश्चन है x प्लस वन बाई पच्चीस एक्स बराबर में है चार, तो मेरे को निकाल के बताओ तो जरा पच्चीस x square plus one by पच्चीस एक्स स्क्वायर। ठीक है, कर देंगे आप लोग। देखो सेम है, मैं इसको नहीं छेड़ूंगी, ऊपर वाले को देखूंगी। पच्चीस एक्स स्क्वायर है, यहाँ पे खाली एक्स है, इसका मतलब मैं ऐसे किससे मल्टीप्लाई करूं कि पच्चीस एक्स स्क्वायर बन जाए। तो भाई पांच एक्स का अगर मैं स्क्वायर करूं तो, तो मेरा पच्चीस एक्स स्क्वायर बनता है, इसका मतलब पांच की कमी है। तो आपको क्या करना है, पांच से मल्टीप्लाई, पांच से मल्टीप्लाई, बस कर दो अब भाई इसकी मल्टीप्लाई पांच से, तो इधर भी पांच से मल्टीप्लाई, तो क्या ये five x plus one by five x नहीं बन जाएगा? बोलो तो बन जाएगा, बिल्कुल बन जाएगा पच्चीस, ये आ गया मेरे इधर बीस। तो इसका मैं जब स्क्वायर करूंगी तो यही तो आएगा, तो मैं बोल सकती हूँ कि दिस इक्वल्स टू बीस का स्क्वायर माइनस दो, मतलब कि चार सौ माइनस दो, जो कि आपका आंसर आ गया three ninety eight. Three ninety eight is my answer, three ninety eight my answer. समझ में आया? बोलो जरा, समझ में आया? एक और क्वेश्चन लेते हैं। वैसे तो आप लोगों को अब क्लियर हो गया होगा, फिर भी एक दो क्वेश्चन करने में हर्ज ही क्या है। ठीक है, पक्का बना लेंगे इसको।
तो ये है आपका four x square plus one by four x square निकाल के बताओ। अब कहीं आप छोड़ देंगे इसको, नहीं छोड़ेंगे, बस सिंपल ये देखना है जो हमारा सेम होगा उसको नहीं छेड़ेंगे, जो अलग है उसको पकड़ेंगे। देखो इधर x है, इधर फोर एक्स स्क्वायर की डिमांड करिए, इसका मतलब मेरे को टू एक्स का होल स्क्वायर करना पड़ेगा तभी मेरा फोर एक्स स्क्वायर बनेगा। समझ में आया? समझ में आया? इसका मतलब, इसका मतलब, इसका मतलब मेरे को नीचे टू एक्स की जरूरत है, नीचे टू एक्स की जरूरत है, तो भाई नीचे मतलब कि डिनोमिनेटर में करो ना मल्टीप्लाई, फिर अब डिनोमिनेटर में करोगे ना, बिल्कुल ठीक है। देखो फिर भी मैं एक बार थोड़ा और इसको डीप में दिखाती हूँ। देखो ये है मेरा फोर एक्स, जब वन बाय टू से करेंगे, ठीक है, यह है मेरा एक्स और इसको मल्टीप्लाई करेंगे टू से, और इधर तो मेरा तीन बन ही गया है, ठीक है। ये से कटा तो क्या बना, टू एक्स बना, बिल्कुल बना। इधर क्या बना, वन बाई टू एक्स बना, इधर तो तीन है। तो क्या two x plus one by two x का जब हम स्क्वायर करेंगे तो यही तो आएगा, मतलब यही तो आपसे पूछा जा रहा वही तो आएगा। तो क्या करेंगे, तीन का स्क्वायर माइनस दो, मतलब कि मेरा seven is my answer, seven is my answer. जो सेम होगा उसको बिल्कुल नहीं छेड़ेंगे, उसको बिल्कुल नहीं छेड़ेंगे, जो हमारा बड़ा या छोटा है उसको पकड़ेंगे। ये देखना है कि भाई ये मेरा x से फोर एक्स स्क्वायर हो गया, इसका मतलब स्क्वायर तो हुआ है, ये तो पक्का है। तो ऐसे किसका स्क्वायर करूं, ऐसा किसका स्क्वायर करूं कि मेरा फोर एक्स स्क्वायर बन जाए। तो भाई इधर मैं टू और मल्टीप्लाई कर दूं तो टू एक्स का whole square four x square होता है, तो इसलिए मैंने क्या किया, टू से मल्टीप्लाई, वो भी डिनोमिनेटर में। क्यों? क्योंकि मेरे को डिनोमिनेटर में टू की जरूरत है ना, तो इसलिए मैंने डिनोमिनेटर में किया। जब मेरे को ऊपर न्यूमरेटर में जरूरत थी तो मैंने ऊपर मल्टीप्लाई किया था, लेकिन अभी मेरे को डिनोमिनेटर में चेंज लाना है तो मेरे को डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई करने की जरूरत पड़ेगी, वही मैंने किया है। समझ में आया? बोलो जरा, समझ में आया? बिल्कुल, बहुत अच्छे, समझ गए आप लोग, ठीक है। एक क्वेश्चन और लेते हैं। <clears throat> देखो क्वेश्चन है two x plus one by two x बराबर में है तीन, तो मेरे को फाइंड करके बताओ sixteen x square plus one by x, sorry इधर एक्स है, इधर है मेरा एक्स स्क्वायर, ठीक है। फाइंड कर लेंगे आप लोग, फाइंड कर लेंगे, बिल्कुल कर लेंगे जी, अब तो आप समझदार हो गए हैं। देखो अच्छा इधर था टू एक्स, ये बन गया एक्स स्क्वायर, ठीक है, समझ में नहीं आया। इधर है टू एक्स, ये बन गया सिक्सटीन एक्स स्क्वायर। क्या चल रहा है भाई, समझ में ही नहीं आ रहा, नहीं आ रहा ना समझ में, कोई दिक्कत नहीं है। देखो इधर <coughs> अच्छा देखो देखो ये है बड़ा और ये है मेरा छोटा, इसको नहीं छेड़ेंगे, इसको नहीं छेड़ेंगे। आपको क्या करना है, छोटे से बड़ा हो गया, छोटे से बड़ा हो गया, उसको पकड़ेंगे, ठीक है। अच्छा ये बन गया सिक्सटीन एक्स स्क्वायर, इसका मतलब कहीं ना कहीं मेरा स्क्वायर तो हुआ है, ये बात तो पक्की है, बिल्कुल पक्की है, ठीक है जी। अच्छा ऐसा किस, ऐसा किसका स्क्वायर करूं कि भाई मेरा सिक्सटीन एक्स स्क्वायर बन जाए। अच्छा एक्स तो है, क्योंकि एक्स का स्क्वायर करने पे मेरा एक्स स्क्वायर ही बनेगा, तो एक्स तो नहीं है जिसकी कमी है। इधर टू है, काश अगर चार होता तो मेरा चार का स्क्वायर ही तो मेरा सोलह एक्स स्क्वायर होता है, बिल्कुल जी समझ में आ गया। लेकिन इधर तो टू एक्स है, तो अगर इधर टू एक और होता, इस टू एक्स में मैं टू की मल्टीप्लाई और कर देती तो मेरा फोर एक्स बन जाता, जिसका स्क्वायर करने पे मेरा सिक्सटीन एक्स स्क्वायर आ जाता। इसका मतलब किसकी जरूरत है मेरे को, टू की जरूरत है, इस टू की जरूरत है। इसका मतलब मैं अगर टू से मल्टीप्लाई कर दूं तो मेरा काम चल जाएगा, मेरा काम चल जाएगा, ठीक है। देखो अब <clears throat> तो क्या करो, ऊपर टू की मल्टीप्लाई कर दो, ऊपर टू की मल्टीप्लाई कर दो। आपने लेफ्ट साइड किया है तो राइट साइड में आपको कोई परहेज नहीं होना चाहिए, ठीक है, बिल्कुल। <clears throat> तो ये बन गया four x plus one by x, बोल सकते हैं ना भाई, इसकी इसके साथ मल्टीप्लाई की तो फोर एक्स बना, और जब इसकी इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या टू से टू नहीं उड़ जाएगा, बोलो तो जरा, उड़ जाएगा ना, बिल्कुल उड़ जाएगा। और इतना तो आप कर सकते हैं, अगर आप लोग यहाँ पर है इतने इतना अगर आपने प्रिपेयर किया है तो आप लोग समझ सकते हैं, ठीक है, जो कि बराबर है छह के। अब ध्यान से देखो, क्या फोर एक्स का स्क्वायर करने पे सोलह एक्स स्क्वायर नहीं बनता क्या? बिल्कुल बनता है। और क्या वन बाई एक्स का स्क्वायर करने पे वन बाई एक्स स्क्वायर नहीं बनता क्या? बिल्कुल बनता है। इसका मतलब यही तो हमें चाहिए था, इसी का स्क्वायर करने पे हमारा काम चल जाएगा। तो क्या करेंगे, स्क्वायर माइनस टू। क्या आप खाली माइनस टू करेंगे? जल्दी से बताओ, क्या खाली माइनस टू करेंगे? नहीं, टू ए बी करेंगे। क्यों? क्योंकि भाई मेरा ए और बी सेम नहीं है, सेम नहीं है। जब सेम होता है तब खाली टू माइनस करते हैं, लेकिन जब अलग होता है, जब हमारा अलग होता है तो टू ए बी लिखना जरूरी। तो ए के नाम पे कौन है? फोर एक्स, बी के नाम पे कौन है? वन बाई एक्स। ये मैं एक्स वैसे ही लिख रही हूँ क्योंकि ये कटना ही आप लोगों को पता है, क्योंकि एक ऊपर एक्स है एक नीचे एक्स है, ठीक है, तो क्रॉस में आ जाएगा, क्रॉस में आने के बाद वो कट जाएगा, ठीक है। तो कितना आ गया, आठ आ गया ना, तो छत्तीस माइनस आठ, आंसर आ गया आपका अट्ठाईस, आंसर आ गया आपका अट्ठाईस। समझ में आया? बोलो तो जरा समझ में आया, ठीक है। बस आपको ये बात ध्यान रखनी है कि देखो ये था मेरा टू एक्स और ये बन गया मेरा एक्स स्क्वायर। अब ये बड़ा है और ये है छोटा, तो इसको मत छेड़ना, इसको मत छेड़ना। किसको छेड़ोगे?
किसको? देखो इधर ये टू एक्स और इधर बन गया मेरा सोलह एक्स स्क्वायर। ये छोटा था, अब ये बड़ा बन गया, तो इसको पकड़ना, इसको पकड़ना। और फिर आपको ऑपरेशन तो समझ में आता ही है कि इधर टू एक्स है, इधर मेरा टू एक्स है, और मेरे को जरूरत कितनी है, सोलह एक्स स्क्वायर की। इसका मतलब अगर यहाँ पे टू और होता है और इसका मैं स्क्वायर कर देती तो मेरा काम चल जाता। इसका मतलब मेरे को टू की जरूरत थी, तो मैंने क्या किया, इधर टू से मल्टीप्लाई कर दिया, टू से मल्टीप्लाई कर दिया। समझ में आया? बोलो तो जरा समझ में आया? बहुत अच्छे। देखो एक और क्वेश्चन ले, एक और क्वेश्चन ले। Three x plus one by three x बराबर में है चार, तो मेरे को निकाल के बताओ eighty one x square plus one by x square. जल्दी से निकालो, जल्दी से। देखो फिर से भाई, ये मेरा नंबर था बड़ा और ये इधर तो छोटा दिख रहा है, है ना भाई, इधर तीन है और इधर तो खाली वन है, तो इसको मत छेड़ना, इसको नहीं छेड़ेंगे। ठीक है जी, समझ में आ गया। ठीक है, तो किसको देखें, किसको देखें? देखो इधर था मेरा तीन एक्स, इधर था मेरा तीन एक्स और इधर बन गया eighty one x square, eighty one x square. अब इसको पकड़ेंगे, ये छोटा था और ये बड़ा बन गया, तो इसको देखेंगे। ठीक है, चलो ये समझ में आ गया। ठीक है, अच्छा अच्छा, अगर मैं तीन एक्स का स्क्वायर करती तो मेरा कितना बनता, नाइन एक्स स्क्वायर। अच्छा ये तो ठीक है, ये तो एक्स स्क्वायर तो मेरा बन जाएगा, लेकिन इधर तो नाइन है और इधर इक्यासी है, तो इक्यासी जो है मेरा ये किसका स्क्वायर होता है, किसका स्क्वायर होता है बताओ, किसका होता है, नाइन का। इसका मतलब ये तीन की जगह अगर नाइन एक्स होता तो क्या मेरा काम नहीं चल जाता, बताओ तो जरा। बिल्कुल चल जाता, लेकिन इधर खाली तीन है। तीन को नौ बनाने के लिए, तीन को नौ बनाने के लिए हम क्या कर सकते हैं, तीन से मल्टीप्लाई, ये तीन गुना तीन एक्स नौ बना दें तो ये बन जाएगा मेरा नाइन एक्स, जिसका मैं स्क्वायर करूंगी तो मेरा eighty one x, eighty one x square बिल्कुल आ जाएगा। तो आपको क्या करना, आपको समझ में आ गया ना, समझ में आ गया ना, बिल्कुल जीतने तो हम समझदार है ही पैदाइशी। ठीक है, तो करो फिर आगे, इतने समझदार हो तो। हाँ कर रहे हैं, तो मैं ये इधर ही करके दिखा देती हूँ। ये गुना तीन कर देंगे, इधर भी गुना तीन होगा, बिल्कुल जी। तो ये बन जाएगा नाइन एक्स और ये बन जाएगा मेरे भाई खाली एक्स, ये बन जाएगा मेरा खाली एक्स। समझ में आया? बोलो तो जरा। बिल्कुल आ गया जी। ठीक है, करो फिर आगे। देखो नाइन एक्स का स्क्वायर करने पे क्या इक्यासी एक्स स्क्वायर आता है? बिल्कुल आता है। वन बाई एक्स का होल स्क्वायर करने पे क्या आता है? वन बाई एक्स स्क्वायर आता है। ठीक है, इसी की डिमांड थी और यही हमारा आ गया। ठीक है, तो फिर क्या करना होता है, बस जो हमें गिवन है उसका कर देना होता है स्क्वायर और माइनस करना होता है टू, उसका एक मिनट माइनस करना होता है टू। नहीं मैडम नहीं, ये तो आप गलत बोल रहे हो, खाली टू कैसे कर देंगे, ये और ये तो अलग है। अरे हाँ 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 बिल्कुल सही कह रहे हैं। तो ध्यान रखना है, बिल्कुल ध्यान रखना है कि जब आपका ए और बी अलग हो तो खाली माइनस टू मत करके आ जाना, अलग अलग ए और बी भी बैठा है। इधर है नाइन एक्स और इधर है मेरा वन बाई एक्स। अरे आपको तो पता ही एक्स से एक्स उड़ी जाना है, इधर स्क्वायर है, तो 144 माइनस में मैं कर दूं मेरा 18, तो कितना आ जाएगा, कितना आ जाएगा बोलो जरा, 126। 126 इज माई आंसर। समझ में आया? क्या आप लोगों को ये टाइप समझ में आई, मुझे बता दो एक बार, क्या आप लोगों को ये समझ में आया? और बिल्कुल जी ऐसे क्वेश्चन आते हैं, मैंने कहीं से इधर उधर से नहीं उठाए, मैंने प्रीवियस ईयर्स में से लिए हैं, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चंस बिल्कुल आते हैं, तो आप लोगों को ये चीज समझ में आई, बोलो समझ में आई? लेकिन अगर कहीं पे आप लोगों को तकलीफ लगी हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना, मैं उसको सोल्व कर दूंगी if possible in the comment section only. लेकिन अगर नहीं होता है तो नेक्स्ट वीडियो में डेफिनेटली आई डू इट, ठीक है। और मिलते हैं अभी नेक्स्ट वीडियो में। और अगर आपको ये समझ में आया तो वीडियो को लाइक करे बिना बिल्कुल मत जाना, ईमानदारी से कर देना, ठीक है। तो अभी के लिए tata bye and thank you so much for watching.